Welcome back everyone, welcome to civil services study 66 BPSC 11 test complete हो गए थे इसके। यह टेस्ट नंबर 12। इस पूरी की पूरी Test Series की प्लेलिस्ट बना रखी है। समय कम है, 27 दिसंबर का एग्ज़ाम है। देखा जाए तो लगभग पचपन बावन दिन समय से इसे केवल, तो प्रैक्टिस करते रहिए हर दिन। तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। हाल ही में किसे नेपाली सेना के मानद जनरल पद से सम्मानित किया गया है? किसको सम्मानित किया गया है नेपाली सेना के मानद जनरल पद से? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को नहीं, पूर्व राष्ट्रपति दिवंगत अब्दुल कलाम जी को नहीं, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल जी को भी नहीं। इसका उत्तर है थल सेना अध्यक्ष जनरल एम एम नरवणे को। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो देखिए, थल सेना अध्यक्ष जनरल एम एम नरवणे को नेपाल की राष्ट्रपति विद्यादेवी भंडारी द्वारा नेपाली सेना के मानद जनरल पद से सम्मानित किया गया अभी हाल ही में। उन्हें नेपाल की राजधानी काठमांडू में स्थित राष्ट्रपति के आधिकारिक निवास शीतल निवास में एक विशेष समारोह में सम्मान दिया गया और इस समारोह में नेपाल के प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली, भारतीय राजदूत विनय एम क्वात्रा जो नेपाल में हैं और दोनों देशों के वरिष्ठ अधिकारी मौजूद रहे। Cooperation afloat readiness and training किन दो देशों के बीच एक संयुक्त नौसैनिक अभ्यास है? बताइए किन दो देशों के बीच है यह एक संयुक्त नौसैनिक अभ्यास? Cooperation afloat readiness and training. Bharat इसमें नहीं है, तो जहाँ जहाँ भारत है उसको एलिमिनेट कर दीजिए। ये है बांग्लादेश और अमेरिकी नौसेना के बीच। ऑप्शन नंबर सी है इसका आंसर। तो बांग्लादेश और अमेरिकी नौसेना के संबंधों को बढ़ाने और दोनों देशों के बीच समुद्री जागरूकता को व्यापक बनाने के लिए cooperation afloat readiness and training Bangladesh 2020 शुरू किया गया है। किन दो देशों के बीच है? बांग्लादेश और अमेरिकी नौसेना के बीच। तीन प्रकार की सेनाएँ होती हैं ना, जल सेना, थल सेना और वायु सेना, आर्मी, नेवी और एयरफोर्स। वर्तमान में डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है? देखिए, वर्तमान में डीआरडीओ के अध्यक्ष वही हैं जो अभी तक थे, डॉक्टर जी सतीश रेड्डी। नए नहीं बने हैं तो इसमें कंफ्यूज मत होना। क्यों पूछा गया है प्रश्न? क्योंकि हाल ही में उड़ीसा तट की एकीकृत परीक्षण रेंज चांदीपुर से रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ द्वारा पिनाका रॉकेट पिनाका रॉकेट प्रणाली के उन्नत संस्करण का सफलतापूर्वक जो है परीक्षण किया गया है। और ये जो पिनाका रॉकेट है यह इसका अपग्रेड संस्करण है। अभी तक जो चल रहा था वो एम के वन चल रहा था, एम के वन रॉकेट। और एम के वन रॉकेट की मारक क्षमता कितनी है? चालीस किलोमीटर। लेकिन इसकी जो इसका अपग्रेडेड वर्जन है उसकी मारक क्षमता होगी पैंतालीस से साठ किलोमीटर तक। ठीक है, दुनिया भर में विश्व सुनामी जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? दुनिया भर में विश्व सुनामी जागरूकता दिवस मनाया जाता है पाँच नवंबर को। हाल ही में मनाया गया ये। तो देखिए आज ही तो मनाया गया। दुनिया भर में पाँच नवंबर को विश्व सुनामी जागरूकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह दिन सुनामी के खतरों से संबंधित मुद्दों के बारे में दुनिया भर के लोगों में जागरूकता फैलाने के लिए मनाया जाता है। और वर्ष 2020 में विश्व सुनामी जागरूकता दिवस राष्ट्रीय और सामुदायिक स्तर पर आपदाओं से अधिक जीवन बचाने के लिए स्थानीय आपदा जोखिम को कम करने की रणनीति के विकास को प्रोत्साहित करता है। किस काल में अछूत की अवधारणा स्पष्ट रूप से उद्दत हुई थी? किस काल में हुई थी अछूत की अवधारणा स्पष्ट रूप से उद्दत? ऋग्वैदिक काल में नहीं, उत्तर गुप्त काल में नहीं, उत्तर वैदिक में नहीं, धर्मशास्त्र के समय। ऑप्शन नंबर डी है इसका आंसर। तो देखिए, धर्मशास्त्र के समय चार वर्णों यानी ब्राह्मण, वैश्य, क्षत्रिय और शूद्र स्पष्ट रूप से उल्लेख हुआ, स्पष्ट रूप से की बात हो रही है। और देखिए, पाणिनि ने अपनी दो प्रकार, पाणिनि ने दो प्रकार के शूद्रों का उल्लेख किया है, निर्वसित और अनिर्वसित। इनमें ये जो निर्वसित हैं, निर्वसित जो हैं, ये जो पहला प्रकार है ये वाला, ये पहला प्रकार हो गया, दूसरा प्रकार हो गया। तो ये निर्वसित ही जो है अस्पृश्य माने जाते थे। और तब का ये जो बाह्य आडंबर कुरीतियाँ अभी तक चल रही हैं, ठीक है। और लेकिन संविधान बना, आर्टिकल सेवनटीन आया, ठीक है, तो अस्पृश्यता का अंत हो गया, लेकिन है अभी भी समाज में मौजूद। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। कर्नाट वंश का संस्थापक कौन था? कर्नाट वंश का संस्थापक कौन था? नान्यदेव था। कौन था? Nanyadeva, option number A. तो कर्नाट, कर्नाटक नहीं, कर्नाट वंश के संस्थापक नान्यदेव थे। वह एक महान योद्धा थे। नान्यदेव ने कर्नाट की राजधानी सिमरावगढ़ को बनाया और कर्नाट वंश का शासनकाल मिथिला का स्वर्णयुग कहलाता है, ठीक है। निम्नलिखित में से किसने अपनी रचना, रचना का नाम है अर्ली हिस्ट्री ऑफ इंडिया में समुद्रगुप्त की वीरता एवं विषयों पर मुग्ध होकर उसे भारत के नेपोलियन की संज्ञा दी है? प्रश्न ये भी पूछा जा सकता है कि भारत का नेपोलियन कौन है, तो समुद्रगुप्त। इसको कहा किसने है? विसेंट स्मिथ ने। किसने कहा है? Vincent Smith, option number C. तो इतिहासकार विसेंट स्मिथ ने अपनी रचना जो है अर्ली हिस्ट्री ऑफ इंडिया में समुद्रगुप्त की वीरता एवं विजयों पर मुग्ध होकर उसे भारत का नेपोलियन की संज्ञा दी है। और समुद्रगुप्त की विजयों का वर्णन प्रयाग प्रशस्ति में मिलता है। इसके लेखक हरिसेन हैं।
किस अभिलेख में रुद्रदामन प्रथम की विभिन्न उपलब्धियाँ वर्णित हैं? किस अभिलेख में वर्णित है? सांची भितरी में नहीं है, नासिक में भी नहीं है, जूनागढ़ अभिलेख में है। ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। तो गुजरात के जूनागढ़ से रुद्रदामन का एक अभिलेख प्राप्त हुआ है। यह जिस शिला पर उत्कीर्ण है उसी पर अशोक के चौदह प्रज्ञापनों की एक प्रति तथा स्कंदगुप्त के दो लेख भी खुदे हुए हैं। यह विशुद्ध संस्कृत तथा ब्राह्मी लिपि में लिखा गया है, ठीक है। विशुद्ध संस्कृत भाषा है और लिपि है ब्राह्मी। इसमें रुद्रदामन की वंशावली, विजयों, उसका शासन, व्यक्तित्व कैसा था उसका आदि पर सुंदर प्रकाश डाला गया है। और यह अभिलेख अब तक का प्राप्त संस्कृत अभिलेखों में सर्वाधिक प्राचीन है। ओदंतपुरी शिक्षा केंद्र निम्न में से किस राज्य में अवस्थित था? किस राज्य में अवस्थित था ओदंतपुरी शिक्षा केंद्र निम्नलिखित में से? बिहार में। बिहार में ऑप्शन नंबर सी। तो ओदंतपुरी जिसे उदनापुर भी कहा जाता है, प्राचीन काल में एक प्रमुख शिक्षा केंद्र था। यह बिहार राज्य में अवस्थित था और इसकी स्थापना पाल वंश के प्रथम शासक गोपाल ने की थी। नालंदा विश्वविद्यालय के संस सॉरी नालंदा विश्वविद्यालय के स्थापना का युग है, कौन सा युग है जब नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी? गुप्त काल, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। तो नालंदा एक प्रख्यात या विख्यात बौद्ध पीठ एवं विश्वविद्यालय था। यह दक्षिणी बिहार में राजगीर के निकट स्थित था। इसके ध्वंसावशेष जो हैं वो बड़ा गांव है, वहाँ पर बड़ा गांव ग्राम से दूर जो है जो है अभी तक, ये एक प्रिंटिंग मिस्टेक है, अभी तक बिखरे हुए हैं, ठीक है, अभी तक बिखरे हुए हैं। और पाँचवीं शताब्दी के मध्य जो है गुप्तों के समय में नालंदा विश्वविद्यालय अस्तित्व में आया। सबसे पहले कुमारगुप्त प्रथम ने, किसने? कुमारगुप्त प्रथम ने नालंदा बौद्ध विहार को दान दिया। उसके बाद बुद्धगुप्त, तथागत गुप्त तथा बालादित्य ने भी, गुप्त शासकों ने, ये जो गुप्त शासक हैं इन्होंने भी इस बौद्ध विहार को दान दिया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाइए। बिहार के निम्नलिखित हिस्सों में से कौन सा हिस्सा भूतात्विक दृष्टि से अपेक्षाकृत पुराना है? खड़गपुर पहाड़ियाँ उत्तर गंगा मैदान, उत्तर पश्चिम पहाड़ियाँ, रोहतास पठार। कौन सा सबसे पुराना है? देखिए जो खड़गपुर पहाड़ियाँ हैं वो धारवाड़ क्रम की हैं, तो सबसे पुराना यही हो गया ऑप्शन नंबर ए। तो खड़गपुर पहाड़ियाँ जो हैं वो धारवाड़ क्रम की हैं, जबकि जो रोहतास पठार है वो विंध्य क्रम का, और उत्तर पश्चिमी पहाड़ियाँ शिवालिक हिमालय की, अब शिवालिक तो नहीं है, ठीक है, जो तृतीय क्रम की तथा उत्तर गंगा मैदान नवीनतम है।
क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। निम्नलिखित में से बिहार का कौन सा जिला धारवाड़ भूस्तरीय रचना वाला नहीं है? धारवाड़ भूस्तरीय रचना वाला निम्नलिखित में से कौन सा जिला नहीं है? मुंगेर तो है, जमुई भी है, नवादा भी है, रोहतास नहीं है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका आंसर। तो बिहार में भूस्तरीय रचना वाले जिले दक्षिण पूर्व बिहार में आते हैं, जबकि रोहतास जो है दक्षिण पश्चिम बिहार का भाग है। इस क्षेत्र में विंध्यन प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं और बिहार में विंध्यन क्रम की चट्टान कैमूर और सीन नदी घाटी, ठीक है, में पाई जाती है, मतलब रोहतास में। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए। तेरहवां प्रश्न है, बिहार राज्य में गंगा के किनारे कितने जिले स्थित हैं? कितने जिले गंगा के किनारे स्थित हैं बिहार के? इसमें ऑप्शन ही नहीं है, बारह जिले। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, उपरोक्त में से कोई भी नहीं। ठीक है, तो बिहार राज्य के जो बारह डिस्ट्रिक्ट हैं वो गंगा नदी के किनारे अवस्थित हैं। अब कौन कौन से हैं बारह? बक्सर है, भोजपुर है, पटना, वैशाली, बेगूसराय, समस्तीपुर, सारण, ठीक है, लखीसराय है, मुंगेर है, खगड़िया है, भागलपुर है और कटिहार है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, बिहार के निम्नलिखित में से किस जिले में गंगा नदी सबसे अधिक लंबी है? इंपॉर्टेंट है प्रश्न। बिहार का कौन सा जिला है जिसमें गंगा नदी सबसे लंबी है? निम्नलिखित भी लिखा, ध्यान दीजिएगा, क्योंकि उत्तर ये होने की भी संभावना हो सकती है ना। तो निम्नलिखित में से किसमें लंबी है? ठीक है, तो देखिए इसमें सही उत्तर हो जाएगा भागलपुर में, सत्तानवे किलोमीटर है यहाँ पर, और सबसे ज़्यादा लंबी है पूरे बिहार में निन्यानवे किलोमीटर पटना में, लेकिन ऑप्शन में नहीं है। और इस निम्न की वजह से, निम्नलिखित की वजह से हमारा उत्तर यह है, वरना ई हो सकता था। तो बिहार राज्य के बारह जिले गंगा नदी के तट पर अवस्थित है, जैसा कि पता चल गया आपको। गंगा की सर्वाधिक लंबाई बिहार में पटना में है, निन्यानवे किलोमीटर, और दूसरे स्थान पर भागलपुर आता है जहां गंगा की लंबाई सत्तानवे किलोमीटर, नाइन्टी सेवन। लेकिन विकल्प में पटना तो है नहीं, इसलिए सही उत्तर भागलपुर होगा। अंतिम प्रश्न है पंद्रहवां, बिहार का सर्वाधिक जूट उत्पादक जिला बता दीजिए कौन सा है? बिहार का सर्वाधिक जूट उत्पादक जिला है पूर्णिया। कौन सा है? Purnia, option number A. तो बिहार में जूट का सर्वाधिक उत्पादन जो है पूर्णिया जिले में होता है और जूट की खेती बिहार के आर्द्र प्रदेश में होती है। इसकी उपज के लिए उच्च आर्द्रता, उच्च तापमान, उपजाऊ जलोढ़ मृदा और हल्की वर्षा की आवश्यकता होती है। ठीक है, high density, sorry high humidity, high temperature और जो है एलुवियल सॉइल जो है वो उपजाऊ होनी चाहिए और जो रेनफॉल है वो हल्का होना चाहिए। भारत में सर्वाधिक जूट का उत्पादन पश्चिम बंगाल में होता है। अगर पूरे इंडिया की बात करें तो पता ही होगा आपको। और पश्चिम बंगाल में कुल जूट का कितने प्रतिशत होता है? पिछहत्तर प्रतिशत। अगर दूसरा स्थान पूछे तो किसका? किसका? बिहार का। ठीक है। और बिहार में सबसे ज़्यादा कहाँ? पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट। तो पंद्रह प्रश्न थे इंपॉर्टेंट, अच्छे से इसका प्रैक्टिस कर लीजिएगा एक से दो बार। सत्ताईस दिसंबर को एग्जाम है, समय कम है। धन्यवाद।